When I seems lost, thoughts lead you astray.
आज मैं अपने balcony का makeover करने जा रही हूँ, तो मुझे कुछ और भी नए DIY ऐड करने हैं अपनी balcony में।
There's so much I would love to feel your touch. Baby, I
और फाइनली आज के दिन मेरा जो किचन का काम और रिनोवेशन का काम जो कम चल रहा था एक महीने से ज़्यादा से लगभग, तो वो कंप्लीट हो चुका था। और ये मेरी ग्रिल, balcony सब कुछ पेंट होकर कंप्लीट हो चुकी थी। अब मुझे पूरे घर का makeover का काम, काम करना था, तो मुझे balcony का भी makeover करना है। तो उसके लिए मैंने कुछ DIY बना लिए हैं जो कि जिससे मेरी balcony की लुक और भी अच्छी हो जाए। और इस तरह की घास की कारपेट भी मैंने ले आई है balcony में बिछाने के लिए। और कुछ मेरे पास टुकड़े पहले के थे जिनको अभी मैं इस्तेमाल कर कर यहाँ पर रख दूंगी। और पहले मैं क्या करूंगी, जो ऊपर ऊपर के जो प्लांट है सबको सेट कर लूंगी, थोड़े हैंगिंग प्लांटर सबको भी, ताकि मुझे स्पेस मिल जाए makeover करने के लिए। और ये फिर दीवार का और जो भी makeover है वो मैं करूंगी। तो ये प्लांटर जो मेरे पास पुराने थे कुछ उनको पेंट कर लिया है, कुछ मैंने तेल के डब्बों से ये नए बनाए थे जो वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो आसान आसान सी डिज़ाइन मैंने ट्राई की करी थी, क्योंकि मुझे खुद जल्दी में पे-, बनाना था पूरा makeover. तो पुराने जो भी प्लांटर होते हैं अगर आप उसको पेंट कर देते हो तो इसमें बिल्कुल नई जान आ जाती है और बिल्कुल नए जैसे लगते हैं। तो और आसान भी मैंने सारे ये करी थी कि जल्दी से बन जाए और मेरा काम भी ख़त्म हो जाए। और ये कुछ मैंने DIY भी नए बनाए हैं जो कि मैं आपको अभी आगे शेयर करूंगी। तो क्या था एक्चुअली मेरा काम हो गया था और मुझे प्लान, हमेशा से शौक था कि मैं mashroom जो मैं देखती हूँ अक्सर balcony में लोग डेकोरेट करते हैं वो, तो मैंने ऑनलाइन भी चेक किया। एक्चुअली मैं तो मंगवाना चाहती नहीं, पर मैंने चेक किया कि देखूं तो बहुत छोटे छोटे साइज़ के और काफ़ी महंगे थे। तो मेरा अभी makeover होकर cement ऑलरेडी बचा हुआ था और मैंने सोचा क्यों ना ये cement का ही मैं बना लूँ, और ऐसे मार्केट से इतने बड़े लेने जाऊंगी तो काफ़ी महंगे मिल जाएंगे। और मैंने हर साइज़ के बना लिए। एक्चुअली पहले तो मेरा क्या प्लान था कि दो तीन ही बनाऊंगी, लेकिन बाद में मुझे इतने अच्छे लगे बनाने के बाद कि मैंने दस बना लिए हैं। तो ये जो भी मेरे घर में mashroom शेप के जो भी बर्तन थे वो मैंने ले लिए हैं और उस इसमें मैं बनाऊंगी। और cement के बदले आप चाहो तो wall putty, white cement किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मेरे पास cement बचे हुए थे इसीलिए मैंने cement का इस्तेमाल किया है और ये काफ़ी सस्ते ही पड़ जाते हैं, क्योंकि cement आपको दस से पंद्रह रुपए किलो मेरे ख्याल से किसी भी हार्डवेयर की दुकान पर मिल जाता है। पाँच किलो की गोनी भी मिल जाती है, एक किलो के हिसाब से भी मिल जाता है। और अगर आपके पास wall putty हो, प्लास्टर ऑफ पेरिस हो या फिर वाइट cement हो, उनसे ही बना सकते हो। तो ये मैंने cement से बनाया है और इसको मैं इसमें दो तीन चीज़ों का आप ख्याल रखोगे तो आपको क्राफ्ट बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जो मैंने खुद फेस की है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। तो पहले तो हमें क्या करना है, राई का तेल या वैसलीन कुछ भी लगा देना है नीचे बेस में, ताकि ये cement हमारा वो बर्तन के साथ चिपक ना जाए। पहले तो ये बात का ध्यान रखना है।
और दूसरा ये कि आप ये घोलने में कोई भी ये नहीं है, थोड़ा पतला भी हो जाता है, तो बस यही प्रॉब्लम होती है कि थोड़ा लंबा टाइम लगता है सूखने में और बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो बस नॉर्मल सा एक पेस्ट जैसा बना लेना है। आ, ये थोड़ा पतला भी हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे ख्याल से। और बस मैंने देखिए इस तरह से रख दिया है और पीछे की साइड भी मैंने तेल लगा लिया है ताकि हमारा ये ऊपर वाला बर्तन भी स्टिक ना हो। और दो लेयर मैंने पहली बार में बनाया था, तो ये ऊपर वाले में भी मैंने तेल लगा लिया है, राई का तेल, और फिर इसमें भी मैंने cement रख दिया था। तो इस तरह से पहले मैंने दो लेयर ट्राई किया था और फिर मैंने आगे बनाया था। तो ये सुबह जब मैंने निकाला तो क्या हुआ, ये टूट गया। और इसका रीज़न मुझे मालूम पड़ा क्योंकि देखिए बीच में काफ़ी पतला हो गया था, जिसकी वजह से इसको मजबूती नहीं मिल पाई। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैंने क्या किया है, दूसरी बार में आ, ये देखिए जैसे बीच वाला हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है, तो ये वाला देखिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। तो दूसरी बार मैंने क्या किया, इस तरह से ढक्कन हर एक इसके नीचे रख दिया है, जिससे क्या थिकनेस पूरी इक्वल सी सब में रहे। तो उसी थिकनेस का ढक्कन लेकर और बीच में हर इसके रख दिया है। और इस बार मैंने तीन लेयर का बना लिया क्योंकि अब मुझे थोड़ा कॉन्फिडेंट हो गया था। तो इस तरह से मैंने बनाया, फिर ड्राई किया। इस तरह से करते करते मेरे ख्याल से एक हफ्ता मुझे लग गया पूरा ये मशरूम का बेस तैयार करने में, और फिर पेंट करने में तो मेरे ख्याल से एक, एक दिन में मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया था। तो ये मेरा जब ये सेटल हो गया cement, तो मैंने ऊपर वाले जो हिस्से, ऊपर वाले जो थे उन सबको अलग कर लिया ताकि बीच का हिस्सा अच्छे से ड्राई हो जाए। सिर्फ ऊपर का निकाला है, देखिए काफी आसानी से, बिल्कुल ऐसा आप हल्का सा प्रेस करोगे और वो निकल जाता है। तो इस तरह से निकाल कर मैंने इसको इसके बाद 12-15 घंटे के लिए और सूखने छोड़ दिया था। अगर अभी मैं निकाल लेती तो शायद टूटने का डर होता। तो आप इस तरह से पहले ऊपर वाला निकाल लीजिए जब सेट हो जाए cement, और फिर उसके बाद आप बारह पंद्रह घंटे के बाद ये पूरा इसको निकाल लीजिए, जैसे नीचे वाले हिस्से को भी। तो ये देखिए अब सुबह हो गया, तो मैंने क्या किया है, इस सारे को निकाल लिया और बहुत ही आसानी से देखिए बिल्कुल जैसे मैंने पलटा और निकल गया है, और बिल्कुल अच्छा सा इस बार हमारा बना है। और जो साइड पर थोड़ा बहुत निकल जाए उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप सैंड पेपर से घिस भी सकते हो, मैंने तो वो भी नहीं किया है। बनने के बाद ओवरऑल सब अच्छा लगने लगता है। तो ये देखिए इस कढ़ाई को भी मैं बहुत आसानी से हल्का सा टैप करूंगी और निकल जाएगा। इस तरह से मैंने आ, दस बेस बना लिए थे आ, टोटल, बड़े छोटे हर साइज के। और देखिए इतने बड़े आप का लेने, मेरे पास जो भी प्लास्टिक की बॉटल थी वो मैंने ले ली है और इनको अलग अलग साइज में, जैसे कोई मशरूम बड़ा है तो उसके लिए छोटा बेस तैयार किया है, जो बड़ा है, छोटे हैं, बड़े हैं बड़े, उनके लिए बड़े, छोटे हैं उनके लिए छोटे बेस, इस तरह से अलग अलग हाइट के मैंने बॉटल कट करके और उसमें cement फिल करके तैयार कर लिए थे। तो ये बॉटल में मैंने इसमें क्या किया है, ये नहीं लगाया राई का तेल, क्योंकि मैं बॉटल कट करके आराम से निकाल सकती थी, तो
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
इसको मैंने इसी तरह रहने दिया है। और देखिए ये मेरा सारा बेस भी बनकर तैयार हो गया है। और अब बिल्कुल आसान काम है, जो हमने ये बीच में होल रखा है उसमें आप cement भर देना है और जो बेस है उसको हम स्टिक करने रख देंगे cement रखकर इस तरह से। और इसको अच्छे से ड्राई होने दीजिए। अगर आप कच्चे में निकालोगे तो जल्दी टूट जाता है। जितना अच्छा ड्राई होगा उतना मजबूत हो जाएगा। तो इस तरह से मैं सारे जो मेरे मशरूम हैं उनको मैंने ड्राई करने रख दिया है और ये सारे प्रोसेस करते करते मेरे ख्याल से पाँच छः दिन हो गया है और पेंटिंग का काम तो मेरा एक एक आध घंटे में ख़त्म हो गया था, उतना मुश्किल नहीं हुआ। और हाँ ये देखिए, ये मेरा cement थोड़ा सा बचा था तो मुझे कुछ भी नए एक्सपेरिमेंट करने का तो हमेशा मन करता ही रहता है। तो मैंने इससे क्या किया इस पर बेस पर लगा दिया है और इस पर मैं कांटा चमची जो होता है उससे इस तरह का टेक्सचर बना लिया है। और इस तरह का टेक्सचर मैंने पांच मशरूम पे बना लिया था और पांच को मैंने प्लेन ही रहने दिया था। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो बनाओ। ये तो मेरा बचा हुआ था तो मैंने ऐसे ही नया ट्राई करके देखा है। और ये सारे हमारे बन चुके हैं। और अब मैंने हमेशा की तरह दीवार के पेंट ले लिए हैं। आप लोग कमेंट में बहुत बार पूछते हैं आप कौन सा पेंट यूज़ करते हो, तो ये दीवार के पेंट है। आप अगर मेरी तरह हमेशा DIY नहीं करते तो आप एक्रेलिक पेंट लाकर इस्तेमाल कर ले, जो हाँ किसी भी स्टेशनरी पर बीस रुपए में मेरे ख्याल से पंद्रह से बीस रुपए में मिल जाता है। और मैं क्या करती हूँ, हमेशा DIY करती रहती हूँ, तो ये दीवार के पेंट तो मेरे जो बचे हुए कुछ वो इस्तेमाल कर लेती हूँ, कुछ अगर मुझे घटते हैं तो मैं नए वही लेके आ जाती हूँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सस्ते होते हैं। जैसे मेरा येलो वाला बहुत पहले मैंने ख़रीदा था तो दो सौ रुपये का था, और रेड वाला मैंने अभी नया लिया है तो तीन सौ रुपये में कुछ आया है। और बेस में मैंने सारे को वाइट पेंट कर लिया है और ये मेरे सारे देखिए ड्राई हो चुके हैं और कितने खूबसूरत लग रहे हैं। देखिए इस तरह का मशरूम आप अगर मार्केट में लेने जाते हो तो कितने महंगे मिलते हैं। और मैंने अब क्या किया है, वाइट, ये देखिए ये भी दीवार का पेंट है, पर क्या करना हमें गाढ़ा पेंट लेना है। पतला लेंगे तो क्या हो जाएगा, पूरा फैल जाएगा डॉट। तो गाढ़ा गाढ़ा पेंट मैं नीचे का लेकर और सब में डॉट बना दूंगी। तो ये तो बिल्कुल बच्चों वाला काम है, कोई भी कर सकता है। मैंने भी अपने बच्चों की हेल्प ले ली थी जब भी पेंट किया था मैंने तो। तो इस तरह से देखिए मैं पूरे में डॉट लगा दूंगी और इस पर डॉट बनाते ही देखिए इसकी खूबसूरती कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। और इस तरह से मैंने दस मशरूम बिल्कुल अपने हिसाब से जैसे बड़े छोटे हर साइज़ के बनाकर और ये देखिए ले लिया है। और हाँ, ये क्या हो एक्चुअली मैंने जब इमेज सर्च की थोड़ा बहुत, मैं जब भी बनाती हूँ तो गूगल पे भी सर्च करती हूँ, तो इस तरह के किसी किसी में आ, दरवाजे जैसे और ऊपर देखिए विंडो जैसा बना हुआ था, तो मैंने भी ये बना लिया था। मेरे पास ब्राउन कलर था उससे बना लिया था। और, और अगर आप नहीं भी बना दोगे तभी मेरे ख्याल से अच्छा लगेगा। तो ये मैंने बना लिया है और कुछ मैं नया ट्राई किया। ये देखिए कुछ आ, क्या पता किस टाइप का मैंने डिज़ाइन बना दिया है, वो अच्छा भी नहीं लग रहा है। तो इस तरह से नए नए ट्राई मैं करती रहती हूँ, कभी अच्छा हो जाता है कभी बुरा हो जाता है। तो <laughs> आप भी ट्राई करें अपने हिसाब से। और ये सारे मेरे मशरूम बन गए हैं। अब मैं इनको बालकनी में देखिए मैंने दो बालकनी में रखने हैं, तो एक बालकनी में मैंने अभी इधर इस तरह रखा हुआ है और मुझे कुछ मेरे झरने के पास भी रखने हैं। और हाँ, अब ये क्या हुआ, मेरा थोड़ा cement, सूखा cement थोड़ा सा बच गया था, तो मैंने क्या किया, ये तीन लकड़ी सेम एक साइज़ की थी, वो ले ली है। और ये स्टील का डब्बा ले लिया है, जिसको मैंने पहले ही तेल लगा दिया था, मैं आपको बता दूँ। और इसमें मैंने ये cement का घोल बनाकर डाल दिया है। एक्चुअली मुझे ये बनाने के वक्त मुझे उतना कॉन्फिडेंट ही नहीं था कि मेरा सही बनेगा। मैं बस ट्राई कर रही थी कि जो बचा हुआ है चलो उसको फेंकने से अच्छा है तो मैं ये बना लेती हूँ, बन गया तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। तो बस मैंने इस तरह से देखिए तीनों तरफ टेप लगा दिया था, जिससे ये लकड़ी सही से एक जगह पर रुक गई है। और फिर जब ड्राई हो गया तो मैंने इसको निकाला निकाला तो निकालने में थोड़ा मुझे मुश्किल हुई क्योंकि डब्बा बहुत डीप था। आप इस तरह बनाए तो ढक्कन में भी बना सकते हो। और थोड़ा ये टैप किया मैंने तो ये निकल गया है। और निकलने के बाद ये इतना अच्छा बनकर निकला कि मुझे बिल्कुल यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये cement से मैं इतना अच्छा बना लूंगी। एक्चुअली मैंने बहुत सारे DIY इस टाइप के देखे थे, लेकिन मुझे लग रहा था कि लकड़ी नहीं जैसे अंदर रह पाएगी और उतना मजबूत टेबल नहीं बनेगा, लेकिन बनने के बाद ये काफ़ी अच्छा बना है। और मैं फिर जब पॉट को पेंट कर रही थी अपने बालकनी के लिए, तो उसी वक्त मैंने फिर ब्लैक पेंट से इसको भी पेंट कर लिया और पूरा पेंट कर कर, और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था डिज़ाइन, तो मैंने सोचा चलो जो मैं टायर की डिज़ाइन थी जो मैं बैठी थी वहाँ पर, टायर वाले DIY जो मैं आपसे शेयर की थी, वही वाली डिज़ाइन मैंने इस पर भी रिपीट कर दी है। तो इसके लिए मैंने ये मास्किंग टेप लिया है, जो कि तीस रुपये में आपको किसी भी हार्डवेयर की दुकान पर मिल जाती है। और पेंट करने का काम आपको बहुत ज़्यादा आसान आसान कर देती है। मैंने कितने सारे आपके साथ DIY शेयर किए हैं मास्किंग टेप के। तो इस तरह से मैं स्टिक कर दूंगी रैंडमली, आपको जैसा आपको अच्छा लगे उस तरह से स्टिक कर कर आप अपने हिसाब से भी रख सकते हो। तो आप ब्लैक एंड वाइट पेंट भी रखोगे तो देखिए कितना खूबसूरत लगेगा। और मैंने यहाँ पर गोल्डन था मेरे पास, तो मैंने वो पेंट ले लिया है। पर मैंने क्या किया, जल्दी जल्दी में मैंने ब्लैक कलर को अच्छे से सूखने भी नहीं दिया है और उसके ऊपर से ही मैंने गोल्डन कलर कर दिया था, तो थोड़ा मैस हो गया था, पर कोई बात नहीं, उसमें आखिर में टचअप करके सब अच्छा हो गया था। तो इस तरह से देखिए मैं टेप निकाल दूंगी और निकालने के बाद मैं आपको बताती हूँ। जैसे मेरा ब्लैक कलर सूखा हुआ नहीं था और गोल्डन कलर भी काफ़ी पतला था, ऑयल पेंट था ये, तो थोड़ा फैल गया है। तो इसको मैं क्या करूँगी, जो ब्लैक कलर जो निकल गया है और थोड़ा फैला हुआ है इसको टचअप कर लूँगी और टचअप करने के बाद मैं आपको पूरा कंप्लीट कर कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा कितना खूबसूरत सा टेबल बनकर तैयार हो गया है। इसको अब मैं थोड़ी देर सूखने दूंगी और इसके बाद मुझे जहाँ पर भी इसको सेट करना है मैं सेट कर लूंगी। तो फिलहाल ये देखिए कुछ इस तरह का लग रहा है और बिल्कुल देखिए cement जो मेरा फेंका जाता है ऐसे ही कचरे में, उससे मैंने इतना खूबसूरत सा टेबल बना लिया है। तो इस तरह से आप भी ट्राई करें। मैं इसी तरह के बेकार चीज़ों के रिसाइकल के आइडियाज़ अपने चैनल पर देती रहती हूँ और भी अभी balcony decore आपसे जल्दी ही शेयर करूंगी। इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और thank you so much for watching.